आप विविध प्रकार के सूक्ष्म जीवों से अवगत हैं, जिनका निरीक्षण सिर्फ सूक्ष्मदर्शी द्वारा ही किया जा सकता है। भले ही हम उन्हें अपनी खुली आंखों से देख पाएं, वे हमारे जीवन पर बहुत बड़ा प्रभाव डालते हैं। पिछले साल आपने लाभदायक और हानिकारक सूक्ष्मजीवों के बारे में पढ़ा है। यहाँ पर हम बस लाभदायक सूक्ष्मजीवों के बारे में ही अध्ययन करने वाले हैं। दूसरे शब्दों में अगर कहा जाए तो अच्छे सूक्ष्मजीवों के बारे में। चलिए सबसे पहले कुछ उदाहरणों के बारे में चर्चा करते हैं। आप दही, योगर्ट, चीज, इडली, अचार, ब्रेड और केक इन खाद्य पदार्थों के बारे में तो अवश्य जानते होंगे। कुछ औषधियों के बारे में जैसे जीवाणुनाशक और टीके इत्यादि, कृषि उत्पाद जैसे जैविक खाद और जैविक कीटनाशक इत्यादि, अक्षय ऊर्जा के स्रोत जैसे जैविक ईंधन। क्या आप जानते हैं कि इन उत्पादनों के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण भूमिका कौन निभाता है? जी हाँ, सूक्ष्मजीव। इस पाठ में हम सूक्ष्म जीवों का मानव कल्याण के लिए क्या उपयोग और उपयोजन है, इसके बारे में पढ़ने वाले हैं। सबसे पहले व्यावहारिक सूक्ष्मजीव विज्ञान की परिभाषा क्या है ये जान लेते हैं। व्यावहारिक सूक्ष्मजीव विज्ञान ये एक वैज्ञानिक शास्त्र है जो सूक्ष्म जीवों का अध्ययन करता है और उसके उपयोजन के विषय में भी अध्ययन करता है। इन उपयोजन में अनेक क्षेत्र है जैसे जैव प्रौद्योगिकी, कृषि, दवाइयां, अन्न, जैव उपचार इत्यादि। चलिए अब औद्योगिक सूक्ष्म विज्ञान के बारे में जानते हैं। औद्योगिक सूक्ष्मजीव विज्ञान ये सूक्ष्मजीव विज्ञान की वो शाखा है जिसमें माइक्रोबियल शास्त्र के ज्ञान का उपयोजन उद्योग और व्यवसायों के लिए किया जाता है। यहाँ पर सूक्ष्म जीवों का उपयोग इच्छित उत्पाद का उत्पादन बड़े पैमाने पर करने के लिए किया जाता है। आसान से शब्दों में हम ये कह सकते हैं कि सूक्ष्म जीवों का उपयोजन जिस किसी क्षेत्र में हो, फिर वो घर हो या लघु उद्योग हो या फिर बड़ा उद्योग हो, इन सब का अध्ययन व्यावहारिक सूक्ष्मजीव विज्ञान के तहत किया जाता है। जिस प्रकार नौकरी के लिए योग्य उम्मीदवार का चयन विविध प्रकार के प्रक्रियाओं द्वारा किया जाता है, जैसे अभिवृत्ति परीक्षा और साक्षात्कार इत्यादि, उसी प्रकार से किसी भी उत्पाद के उत्पादन के लिए आवश्यक क्षमता वाले सूक्ष्म जीवों का चयन भी विविध प्रकार के जांच प्रक्रिया द्वारा किया जाता है और फिर योग्य सूक्ष्म जीवों का औद्योगिक उत्पादनों के लिए चयन किया जाता है। इस जांच प्रक्रिया के आधार हैं: एक, उन सूक्ष्म जीवों के पास उस उत्पाद को अधिक मात्रा में उत्पन्न करने की क्षमता होनी चाहिए। दो, वो सूक्ष्म जीव रोगजनक नहीं होना चाहिए, अर्थात उसे कोई बीमारी नहीं होनी चाहिए, वो हानिकारक नहीं होना चाहिए। तीन, अधिक मात्रा में उत्पादन करते समय निर्माण होने वाली परिस्थितियों को सहन करने की क्षमता उसमें होनी चाहिए।